एक तरफ आंगनवाड़ी कर्मचारी जम्मू और कश्मीर में लगातार हड़ताल कर रहे हैं तो दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर रहबर तालीम टीचर्स फोरम भी प्रदर्शन पर बैठी है। आज अगर तीन मार्च की बात करें, यानी शनिवार को कश्मीर के साथ साथ जम्मू से जुड़ने वाले विभिन्न जिलों से आकर आरईटी टीचर्स फोरम, चाहे वो पुंछ की बात हो, राजौरी की बात हो, सांबा, कठुआ, उधमपुर या डोडा जिले की बात हो, वहां से आकर इन शिक्षकों ने जम्मू में एक बार फिर धरना दिया। दरअसल आरईटी टीचर्स फोरम जम्मू कश्मीर लगातार अपने वेतन को लेकर कई बार प्रदर्शन कर चुकी है, लेकिन आज तक इनकी एक नहीं सुनी गई और कई बार अभिभावकों की माने तो वो बिना वेतन के काम करने पर मजबूर हुए हैं और साथ ही इनके पक्का करने की जो पॉलिसी है उसमें भी कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से गड़बड़ी दिखी है। वक्त India से खास बातचीत की जम्मू कश्मीर आरईटी फोरम के वाइस चेयरमैन ने। जम्मू कश्मीर आरईटी फोरम लगातार धरने और प्रदर्शन कर रही है, कहीं पक्का करने की मांग को लेकर, कहीं वेतन ना मिलने की लेकर मांग को लगातार सरकार और प्रशासन के सामने रख रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद इनकी एक नहीं सुनी जा रही है। और आज शनिवार की बात करें तो कश्मीर डिवीजन के साथ साथ जम्मू में भी सभी हेडक्वार्टर्स पर स्ट्राइक की कॉल दी गई थी और इससे अगर देखा जाए स्कूलों और दफ्तरों का कामकाज भी प्रभावित हुआ है। लेकिन इस प्रदर्शन का, इस धरने का असली मकसद क्या है? सिर्फ वेतन ना मिलना या उनका पक्का ना होना? आज खुद इन आरईटी टीचर्स फोरम के इन अभिभावकों के अभिभावक जो है इनके बीच में हम आके इनसे खुद जानना चाहेंगे। जानना चाहेंगे। सर, सबसे पहले जानना चाहूँगा, ये जो आज कश्मीर डिवीज़न की बात करें या जम्मू की, सभी मुख्यालय बंद है, पूरी तरीके से हड़ताल की कॉल है, इसकी वजह क्या है?
सर, मैं Bhupinder Singh, senior vice chairman, Jammu Kashmir Rahbar Talim teachers forum. आज की जो हड़ताल दोनों डिवीज़न में हमने दी गई है कि पिछले चार महीनों से सर्व शिक्षा अभियान के अंदर अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा लोग बगैर सैलरी के काम कर रहे हैं और जो लोग इस सरकार के दौर में रेगुलाइज हुए हैं, पाँच साल पीरियड पूरा करने के बाद उनको पेंडिंग एरियर सर किसी का छः महीने का है, किसी का पाँच महीने का है, किसी का अठारह महीने का है, वो भी सरकार देने में फेल हो गई है। हमें कोई शौक नहीं है सड़कों में आने का, हम गाँव में लगे हैं बच्चों को बेहतर शिक्षा देने के लिए और हमने वो काम किया भी है, लेकिन सरकार हमें मजबूर करती है वेतन ना देकर कि सड़कों में आए। और चार महीने से सर आप खुद अंदाजा लगाएंगे कि अगर एक शिक्षक को या किसी भी कर्मचारी को चार महीने से जब उसका वेतन नहीं मिलेगा तो वो कैसे काम करेगा। लिहाजा वेतन की समस्या के साथ साथ हमारी और भी बहुत सारी समस्याएं हैं जिनको लेकर मजबूरन हमें सड़कों का सहारा लेना पड़ता है और हम आज सड़कों में आए हैं।
वेतन के अलावा आपकी मुख्य मांगे क्या है जो सरकार के सामने या शिक्षा मंत्री अल्ताफ बुखारी साहब के सामने कई बार आपने रखी है?
सर, सबसे पहले तो हमारी ये मांगनी है, ये हमारा राइट है और हमारी आज के प्रदर्शन से मैं एक ही मांग ये करना चाहूँगा कि अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा सर्व शिक्षा अभियान के अंदर लोगों की सैलरी को डीलिंग किया जाए स्टेट बजट के साथ, क्योंकि हम पाँच साल के बाद हमें रेगुलाइज किया है सरकार ने। एक स्कीम होती है, उसमें रेगुलाइज नहीं होते हैं। अगर हम सर्व शिक्षा अभियान के अंदर लगे हैं, पाँच साल पूरा करने के बाद हमें दोनों डायरेक्टर्स आर्डर इशू करते हैं। इसके साथ साथ सर, पाँच साल के बाद जब हमारे लोग स्थायी होते हैं तो according to honourable high court भी हमें मानती है कि ये जनरल लाइन टीचर है, लेकिन सरकार मानने के लिए तैयार नहीं है। सरकार अदालत के उस फैसले को मानती है जो हमारे एंटी कोई हो, जो हमारे फेवरेबल फैसला हो कि पाँच साल पूरा करने के बाद इनको ट्रांसफर करो। सरकार ट्रांसफर करने में फेल हो चुकी है, जबकि सर सिफारशी ऑर्डर हो रहे हैं। बहुत सारे ऐसे ऑर्डर सरकार ने किए हैं जो उनके पास को जाता है उसको ऑर्डर करते हैं। इसके साथ साथ सर हमारा कोई अगर आरईटी किसी की डेथ हो जाती है, मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया, अभी तक उसका कोई ऑर्डर नहीं निकला। ये हमारी डिमांड्स है, जिन डिमांड्स को लेके हमें बार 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 हमें सड़कों में आना पड़ता है।
कई बार आपने शिक्षा मंत्री तक या सरकार तक अपनी मांगे पहुंचाई है, क्या रिस्पांस मिला है? क्योंकि आखिरी बार जब हमने शिक्षा मंत्री अल्ताफ बुखारी साहब से बात की थी तो उनके बकौल के सब कुछ सही चल रहा है, सिस्टम बिल्कुल ठीक है।
सर हमने काफ़ी बार इनसे मुलाकात की, लेकिन हर बार ये कहते हैं कि हम आपकी सैलरी स्ट्रीमलाइन करेंगे, लेकिन अभी तक हमें कल कल अभी हमने प्रोटेस्ट की कॉल दी तो कल इन्होंने एक महीने की सैलरी छोड़ दी। आप एक महीने की क्यों छोड़ रहे हैं, जबकि हमारा तीसरा महीना चल रहा है, चौथा, आपने सारी इकट्ठी छोड़ देनी थी। हमारे लोग रेगुलाइज हुए हैं, आपने ऑर्डर बांटे, हम भी वहां गए थे दोनों जम्मू में कश्मीर में ऑर्डर रेगुलेशन, आपने वहां लोगों को अभी तक पेंडिंग बकाया नहीं दिया। तो लिहाजा वेतन की सर बहुत बड़ी समस्या जो है वो जम्मू कश्मीर में, और ये कोई छोटे लोग नहीं है, ये अड़तालीस हजार से ज़्यादा लोग हैं और इनकी फैमिली भी परेशान है, बच्चे परेशान है। सर कोई त्यौहार आता है, हम बच्चे के लिए कोई चीज़ नहीं ले सकते, कोई ईद होती है, कोई दिवाली होता है, कोई भी फेस्टिवल हमारा होता है, तो ये बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है और सैलरी से लोग जहां वंचित हैं। इसलिए आप देख रहे हो कि आज इतनी बारिश के बावजूद भी स्लाइडिंग कुछ एरिया में वहां पे बसेज नहीं आई थी, उसके बावजूद भी लोग जहां हज़ारों की तादाद में आए हैं अपनी हक मंगाने के लिए। और आने वाले दिनों में अगर सरकार ने हमारी मांग नहीं मानी तो हम कंटिन्यू प्रोटेस्ट पे जाएंगे जब तक हमारा मसला जो है सैलरी का जो हल नहीं होता है।
आपका एक तरफ राइट है, सही बात है, लेकिन कहीं आपको ऐसा नहीं लगता कि स्कूलों का और दफ्तरों का कामकाज कहीं ना कहीं प्रभावित होगा आपकी हड़ताल से, क्योंकि ठीक आफ्टर जो विंटर वैकेशन है उसके बाद स्कूल रीओपन होने जा रहे हैं?
सर सबसे पहले हमारे भी माँ प्यो हैं घर में, हमारे भी बच्चे हैं। एक एक दिन सर कोई बगैर अगर एक मजदूर दिहाड़ी लगाता है ना, वो भी शाम को बोलता है मुझे पैसा दे दो। हमने तो चार महीने दे दिए सरकार को बिना वेतन के। सरकार को ये शर्म आनी चाहिए कि हमारा शिक्षक जो कौम का जो कौम का जो कौम का निर्माण कर रहा है, जिसको हिंदुस्तान में नहीं पूरे विश्व में सबसे बड़ा दर्जा हासिल है कौम गुरु को, और उस इस रियासत में उस सरकार का वो गुरु चार महीनों से वेतन बिना वेतन काम कर रहा है। ये तो सरकार की मुझे साजिश लगती है। सरकार चाहती है कि स्कूल बंद हो, सरकार चाहती है कि बच्चे ना पढ़े, सरकार चाहती है कि शिक्षक सड़कों में आए। अदरवाइज हमने तो हमने तो अपना जीवन सर पंद्रह सौ रुपये में इस सरकार को दिया है।
अगर आज भी आपकी मांग पूरी नहीं होती तो फर्दर स्टेप्स आपकी तरफ से आरईटी फोरम जम्मू कश्मीर की तरफ से क्या रहेंगे?
सर, हमारी शाम को आज पूरा एग्जीक्यूटिव काउंसिल की मीटिंग होगी और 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 आने वाले दिनों में मैंने जैसे पहले कहा कि अगर सरकार ने हमारी सैलरी को डीलिंग नहीं किया और बाकी इश्यूज हमारे रिजॉल्व नहीं किए तो हम कंटिन्यू प्रोटेस्ट पे भी जा सकते हैं, पूरे स्कूल बंद करके जम्मू कश्मीर के अंदर।
तो ये आरईटी फोरम जम्मू कश्मीर के कुछ वरिष्ठ सदस्य हैं जिनका ये साफ शब्दों में कहना है कि अगर इनकी मांग पूरी नहीं होती तो ये सभी मुख्यालय बंद करके अपनी हड़ताल जो चल रही है इसको जारी रखेंगे। और इसका फ़र्क हालांकि दूसरी ओर स्कूलों पे ज़रूर दिखेगा, लेकिन ये तब तक प्रदर्शन और धरने जारी रहेंगे जब तक इन्हें पक्का करने की और इनकी वेतन की मांग सरकार या शिक्षा विभाग जम्मू कश्मीर पूरी नहीं करता। कैमरा पर्सन ऋषि कुमार के साथ जम्मू से वक्त India के लिए आसिफ रशीद।